भारत चीन के सैनिकों के बीच हुए खूनी संघर्ष में भारतीय सेना के 20 जवान शहीद हो गए। इस तनाव के बाद देश में गुस्से का माहौल है और चीन को कड़ा जवाब देने की आवाज उठ रही है। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सर्वदलीय बैठक बुलाई, जिसमें राजनीतिक दलों के अध्यक्ष शामिल होंगे और इस बैठक में चीन को लेकर जारी विवाद और मौजूदा हालात पर चर्चा की जाएगी। ये बैठक शाम पांच बजे वर्चुअल तरीके से होगी। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी, एनसीपी प्रमुख शरद पवार समेत कई दिग्गज नेता इस बैठक में हिस्सा लेंगे। लेकिन कुछ राजनीतिक दलों को न्यौता नहीं मिला है, जिसके कारण विवाद भी यहां पर हो रहा है। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस सर्वदलीय बैठक से पहले सभी प्रमुख पार्टियों के अध्यक्षों से फोन पर बात की और इस बैठक में कुल सत्रह राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि शामिल हो सकते हैं।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV न्यूज। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।